गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में जितने भी हम प्रश्न देखने वाले हैं पूरे के पूरे डिटेल में और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। अगर आप किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए इसको शुरू से लास्ट तक अवश्य देखिएगा। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं आज के वीडियो का पहला प्रश्न। उस भारतीय क्रिकेटर का नाम बताइए जिसे विजडन द्वारा भारत में टेस्ट के लिए 21वीं सदी का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर चुना गया है। तो चुने गए ऑप्शन नंबर सी यानी कि रविंद्र जडेजा। इनके दोस्तों किस काम के लिए? तो इनके बैटिंग के लिए और इनके फील्डिंग के लिए चुना है दोस्तों। अब किसने चुना है? तो विजडन ने चुना है। विजडन क्या है दोस्तों? विजडन एक प्रकार की मैगजीन है। अब देखिए दोस्तों, इसने किसके आंकड़े लिए? तो आंकड़े लिए क्रिकबज का। क्रिकबज क्या है दोस्तों? क्रिकबज एक प्रकार की वेबसाइट है। अगर जो क्रिकेट के लाइव मैच होते हैं तो वहां से हम लाइव स्कोर देख पाते हैं दोस्तों, आपने देखा भी होगा। और इसी दोस्तों 21वीं सदी में उन्होंने कैसा खेला है और उनके खेल का विश्लेषण करके इस आंकड़े को जारी किया गया है। ठीक है, अब देखिए जो रविंद्र जडेजा हैं भारतीय क्रिकेट के टेस्ट में 21वीं सदी के मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर हैं। तो 21वीं सदी के टेस्ट में वर्ल्ड के मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर कौन है? तो श्रीलंका के हैं दोस्तों। क्या नाम है उनका? मुथैया मुरलीधरन, आपको याद करना होगा। अब हम जानेंगे रविंद्र जडेजा के बारे में। इन्होंने 2009 में इंटरनेशनल क्रिकेट में पदार्पण किया और 2009 से लेकर 2020 तक इन्होंने 49 टेस्ट मैच खेले हैं, एक सौ पैंसठ वनडे मैच खेले हैं तथा 49 टी ट्वेंटी मैच खेले हैं भारत की तरफ से। और दोस्तों कुछ दिन पहले हमने एक और आंकड़ा जारी किया था कि विजडन ने दोस्तों एक आंकड़ा जारी किया था कि भारत का सबसे महान टेस्ट प्लेयर कौन सा है दोस्तों, तो उसमें कितने खिलाड़ी को चुना गया था? तो भारत के 16 खिलाड़ियों को चुना गया था। ठीक है, अब देखिए जो ये पोल कराया था विजडन ने, इसमें कितने लोगों ने भाग लिया था? तो 11,400 लोगों ने इस पोल में भाग लिया था। अब देखिए दोस्तों इसमें नंबर वन कौन है? तो नंबर वन रहे थे राहुल द्रविड़, यानी कि भारत के सबसे महानतम टेस्ट के क्रिकेटर कौन है? तो राहुल द्रविड़। नंबर टू कौन रहे थे? तो सचिन तेंदुलकर दोस्तों। और नंबर तीन रहे थे सुनील गावस्कर तथा नंबर फोर रहे थे विराट कोहली, आपको याद करना होगा। ओके, अब हम देखेंगे बीसीसीआई की। इसकी स्थापना हुई थी 1928 में, हेडक्वार्टर है वानखेड़े स्टेडियम, ये कहाँ दोस्तों? ये है मुंबई में। तथा बीसीसीआई के प्रेजेंट टाइम के सेक्रेटरी जनरल है जय शाह तथा भारतीय कोच है दोस्तों पुरुषों में रवि शास्त्री और महिलाओं के डब्ल्यू वी रमन तथा बीसीसीआई के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट हैं सौरव गांगुली और वाइस प्रेसिडेंट हैं महिम वर्मा। ओके दोस्तों, अब हम देंगे अगला प्रश्न दो नंबर के लिए।
भारतीय जनसंचार संस्थान यानी कि आईआईएमसी के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किए गए ऑप्शन नंबर बी यानी कि संजय द्विवेदी। और दोस्तों ये वर्तमान में माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विद्यालय, ये कहाँ पर? यह है भोपाल में, वहां के रजिस्ट्रार हैं प्रेजेंट टाइम पर। दोस्तों इनकी सीधी भर्ती की गई, सीधी नियुक्ति की गई है कितने वर्षों के लिए? तो तीन वर्षों के लिए इनकी नियुक्ति की गई। अब देखिए दोस्तों जो आईआईएमसी है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1965 में। अब देखिए कौन से मंत्रालय के अंडर में आता है? तो दोस्तों ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्था के रूप में ये काम करता है, यानी कि सूचना प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत में ये आता है। ओके दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर के लिए। किस देश ने वर्ष 2021 में ओकलैंड में होने वाली एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग समिट को कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण रद्द करने की घोषणा की है? तो की गई ऑप्शन नंबर डी यानी कि न्यूजीलैंड की तरफ से। जो ओकलैंड है दोस्तों ये न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा शहर है और 2021 का एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग समिट ओकलैंड में ही होने वाला था, लेकिन इसको रद्द कर दिया गया। लेकिन ऐसा भी कहा जा रहा है कि इसको आभासी तौर पर यानी कि इसको वर्चुअल तौर पर भी 2021 में इसका आयोजन किया जाएगा। अब देखिए दोस्तों 2020 में इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा, यानी कि अब की बात, तो इसका आयोजन किया जाएगा आभासी तौर पर यानी कि वर्चुअल तौर पर मलेशिया में। और दोस्तों 2019 का कहाँ किया जाएगा? दोस्तों इसका आयोजन किया नहीं जा पाया था, चिली में इसका आयोजन होना था, लेकिन वहां पर एक हिंसक प्रदर्शन हो गया इसके विरुद्ध में, इसलिए वहां पर कैंसिल करना पड़ा था। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जो न्यूजीलैंड में रद्द हुआ और क्या कारण हो सकते हैं दोस्तों, एक और कारण हो सकते हैं कि वहां के जितने भी फ्लाइटें यानी कि जो भी दूसरे देशों से फ्लाइटें आ रही हैं, दूसरे देशों के जो नागरिक हैं दोस्तों उनके लिए बैन कर दिया गया है और जो न्यूजीलैंड के नागरिक हैं दूसरे देशों में रह रहे हैं उन्हीं के लिए बस खोला गया है, इस कारण से भी इसको रद्द करने की संभावना व्यक्त की गई है। ओके, अब हम दोस्तों किसके बारे में जानेंगे? तब हम जानेंगे एपीईसी यानी कि एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग समिट के बारे में। दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी, कब हुई थी दोस्तों? तो उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी और इसके अंडर में 21 देश आते हैं। ठीक है, ये कौन कौन से हैं दोस्तों? तो आप लिस्ट देखिएगा। कनाडा, संयुक्त राज्य America, Peru, Mexico, Chile, Korea गणराज्य, जापान, चीनी Taipei, Hong Kong, the Philippines, Brunei, Papua New Guinea, Indonesia, Australia, New Zealand, रूस, पीपुल्स रिपब्लिकन चीन, वियतनाम, थाईलैंड, मलेशिया और सिंगापुर। इसके दोस्तों 21 सदस्य देश हैं। ठीक है, अब देखिए न्यूजीलैंड के बारे में दोस्तों जो न्यूजीलैंड है इसकी राजधानी कहाँ है? तो इसकी राजधानी है वेलिंगटन। प्राइम मिनिस्टर है जैकिंडा अर्डन। मुद्रा है न्यूजीलैंड डॉलर, यहाँ पर मुद्रा चलती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर के लिए, अमेरिकी संघीय संचार आयोग यानी कि एफसीसी ने किन दो चीनी कंपनियों को राष्ट्रीय सुरक्षा खतरों के रूप में नामित किया है? तो नामित किया गया ऑप्शन नंबर डी यानी कि हुआवे टेक्नोलॉजीज और जेटी कॉर्पोरेशन इन दो कंपनियों के रूप में। अब देखिए इसके पीछे का तथ्य क्या है, तो एफसीसी के अध्यक्ष हैं प्रेजेंट टाइम पर अजीत पई। उन्होंने ऐसा कहा कि जो ये दोनों कंपनियां हैं, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी जिसकी सरकार है चीन में प्रेजेंट टाइम पर उसके साथ, और चीन के सैन्य तंत्र के साथ इनके घनिष्ठ संबंध है, और दोस्तों ये भविष्य में ये जासूसी कर सकते हैं अमेरिका का, इसीलिए दोस्तों इसको अमेरिका सोच रहा है कि कुछ दिनों के बाद इसको बैन कर दिया जाए, अमेरिका से चाहे प्रतिबंधित कर दिया जाए। दोस्तों ऐसा कहा जा रहा है अमेरिकी संघीय संचार आयोग के तरफ से। ठीक है दोस्तों, अब हम जानेंगे इसके बारे में, तो चीन के बारे में। जो चीन है दोस्तों इसके राजधानी क्या है? बीजिंग। प्राइम मिनिस्टर है ले कीकियांग, प्रेसिडेंट है जी जिनपिंग और मुद्रा दोस्तों युआन। अब देखिए दोस्तों आपको याद करना है प्राइम मिनिस्टर तो आपको याद कर ही लेना है, क्योंकि जो भी प्रेसिडेंट है दोस्तों आमतौर पर आप सुनते आ रहे हो, आपको याद हो भी गया होगा, और पेपर में प्राइम मिनिस्टर दोस्तों काफी अधिक बार पूछा गया है। ओके, अगला प्रश्न, विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया जाता है? इसको हर साल मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी यानी कि 2 जुलाई को। इसके मनाने के पीछे का उद्देश्य है दोस्तों खेल पत्रकारों के काम को स्वीकार करना और उन्हें अपने काम के लिए बेहतर करने के लिए प्रोत्साहित करना, इसका मेन उद्देश्य है। अब देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स प्रेस एसोसिएशन है इसकी सत्तरवीं वर्षगांठ को दोस्तों चिन्हित करने के लिए इस दिवस की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? तो 1994 में इसकी स्थापना की गई थी। अब देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स प्रेस एसोसिएशन है उसका जब सत्तरवां वर्षगांठ 1994 में है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1924 में। कहां पर? तो पेरिस में इसकी स्थापना की गई। दोस्तों आपको याद करना होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अधिकांश देशों में खेल पत्रकारों के दोस्तों चिन्हित करने के लिए स्वयं का राष्ट्रीय संघ होता है। तो भारत के पास भी दोस्तों है, भारत का क्या नाम है? तो भारत का नाम है sport journalist federation of India. क्या? Sport journalist federation of India. और इसकी स्थापना की गई थी 27 फरवरी 1996 को इसकी स्थापना की गई थी और दोस्तों भारत का है। ठीक है, जो AIPS है दोस्तों यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स प्रेस एसोसिएशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1924 में। इसका मुख्यालय है लाजेन स्विट्जरलैंड में तथा इसके राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट हैं जियानी मैरलो। कौन? Gianni Merlo. Okay, next question 6 number के लिए, भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने एक पुस्तक भविष्य का उच्च शिक्षा का भविष्य नो मैंगो ट्रेड का विमोचन किया। पुस्तक किसके द्वारा लिखित है, यानी कि इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो लेखक है ऑप्शन नंबर यानी कि सी ए वी वटावी राम। अब ये हैं कौन? तो दोस्तों एक सार्वजनिक वक्ता, लेखक और शिक्षक हैं। अब देखिए दोस्तों ये पुस्तक है, इसका मेन सार क्या है, यानी कि इस पुस्तक में लिखा किसके बारे में गया है? तो दोस्तों लिखा गया है छात्र और टीचर यानी कि जो भी शिक्षक होता है उसके बारे में लिखा गया। क्या लिखा गया दोस्तों? इनके संबंधों के बारे में, यानी कि जो शिक्षक होता है कैसा पढ़ाता है और जो छात्र होता है कैसा सीखता है।
प्रयोगशाला में कैसे काम किया जाता है, परीक्षा में क्या क्या मानदंड होता है, कैसे परीक्षा दी जाती है दोस्तों, इसके बारे में पूरा अच्छी तरीके से लिखा गया है। और पाँच हजार से अधिक शिक्षकों के बीच में ये सर्वेक्षण किया गया, सर्वे किया गया, तब इस पुस्तक को लिखा है सी ए वी वटावी राम की तरफ से दोस्तों। ठीक है, अब हम जानेंगे अगला प्रश्न सात नंबर के लिए। आईसीएमआर के अनुसार भारत की पहली स्वदेशी कोरोना वैक्सीन कौन सी है? कोवैक्सीन। कब तक लॉन्च की जा सकती है दोस्तों? एक बार और आप इस नाम को देख लीजिए कोवैक्सीन को, क्योंकि ये पेपर में तो पूछा ही जाएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब देखिए इसको आईसीएमआर लॉन्च करेगा कब तक? ऑप्शन नंबर यानी कि अगले महीने के 15 अगस्त तक अगर इसका ह्यूमन ट्रायल सफल रहता है तब इसको लॉन्च किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, और आईसीएमआर ने ऐसा भी कहा है कि जो इसका ह्यूमन ट्रायल किया जाएगा इसी महीने की पंद्रह दोस्तों जुलाई से उसको फास्ट ट्रैक मोड में किया जाए। और दोस्तों कितनी जगह पर किया जाएगा? तो भारत में बारह जगह को यानी कि बारह संस्थानों को चुना गया है, वहां पर इसका टेस्ट किया जाएगा, ह्यूमन ट्रायल किया जाएगा दोस्तों। अब देखिए जगह कौन कौन से हैं, तो जगह है दोस्तों उड़ीसा, विशाखापट्टनम, रोहतक, न्यू दिल्ली, पटना, बेलगाम कहां पर है? ये कर्नाटक में है, नागपुर, गोरखपुर, कटालपुर ये दोस्तों तमिलनाडु में है, हैदराबाद, आर्यनगर, कानपुर और गोवा। ये बारह संस्थान हैं, बारह जगह पर हैं जहां पर ह्यूमन ट्रायल किया जाएगा इस कोवैक्सीन वैक्सीन का। ओके दोस्तों, हम जानेंगे किसके बारे में, आईसीएमआर के बारे में। जो आईसीएमआर है दोस्तों, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह में और उस टाइम दोस्तों इसका शॉर्ट नाम हुआ करता था आईआरएफए। जब इसका आईसीएमआर नाम हुआ कब हुआ? नाइनटीन फोर्टी नाइन में। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। इसके प्रेजेंट टाइम के सेक्रेटरी एंड डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर बलराम भार्गव। ओके दोस्तों, अब हम देखेंगे अगला प्रश्न आठ नंबर के लिए। हाल ही में किस बैंक ने देश भर के किसानों के लिए ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया गया ऑप्शन नंबर डी यानी कि H D F C bank की तरफ से दोस्तों। अब देखिए जो ऐप है ये मिलेगा कहाँ पर, तो गूगल प्ले स्टोर पर मिलेगा दोस्तों, वहां से डाउनलोड करके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से। अब देखिए दोस्तों इसमें है क्या, तो जो भी ग्रामीण पारिस्थितिकी तंत्र हैं, जो भी उसकी जरूरतें हैं किसानों की दोस्तों, वो सारी की सारी जरूरतें बैंकिंग के हिसाब से इसमें डाल दी गई हैं। ठीक है, अब देखिए दोस्तों वो इसके माध्यम से जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं उसको एक्सेस कर पाएंगे और उसका फॉर्म बहुत आसान तरीके से भर पाएंगे। अब देखिए दोस्तों इसमें सर्विस क्या मिलेगी, अगर किसान को इस मैप के माध्यम से दोस्तों अगर मंडी में कीमतें क्या हैं वो देखना है तो वो आसान तरीके से देख सकता है। ठीक है, और नई नई खबरें कौन से आ रही हैं खेती से जुड़ी हुई वो देख सकता है, मौसम की जानकारी ले सकते हैं, बीज की नई नई किस्मों की जानकारी इसमें दी जाएगी और एसएमएस के माध्यम से सलाह दी जाएगी किसानों को। ठीक है दोस्तों, इसके माध्यम से। अब देखिए इसके अलावा बैंकिंग में कौन सी सुविधा दी जाएगी, तो अगर किसी को किसान को खेती के लिए ऋण लेना हो, लोन लेना हो, वो ले सकता है।
बैंक का अकाउंट खोलना हो वो इस ऐप के माध्यम से आसान से खोल सकता है। और इसमें अगर बीमा लेना हो, बीमा का लाभ लेना हो तो वो भी बहुत आसान तरीके से ऑनलाइन ले सकता है दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों हम जानेंगे इसके बारे में, तो एच डी एफ सी जो बैंक है इसके बारे में हम जानेंगे। इसकी स्थापना हुई थी अगस्त 1994 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में दोस्तों। और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं पहले पर आदित्य पुरी, चेयरमैन है श्यामला गोपीनाथ और दोस्तों इसके प्रेसिडेंट हैं दीपक एस पारेख। कौन? दीपक एस पारेख इसके प्रेसिडेंट हैं दोस्तों। जो इसका फाउंडर दोस्तों लिखा हुआ, ये लिखा हुआ है गलत। ओके, हम देखेंगे अगला प्रश्न 9 नंबर के लिए। हाल ही में किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने जर्मनी में P A S D bank Nord open tennis tournament जीत लिया है? तो इसको जीत लिया ऑप्शन नंबर बी यानी कि सुमित नागल ने। और ये इस महामारी के बीच कोई इंटरनेशनल टूर्नामेंट जीतने वाले पहले भारतीय बन गए। अब देखिए दोस्तों, जो टूर्नामेंट है ये हो कहाँ था, तो इसका आयोजन किया गया था जर्मनी के तरफ से, जर्मनी में। अब देखिए इन्होंने हराया किसको दोस्तों, तो जर्मनी के खिलाड़ी हैं, उनका नाम है डेनियल मंसूर। कौन? डेनियल मंसूर को दोस्तों उन्होंने हराया। कितने से? तो 6-1 से और 6-3 से इन्होंने हराकर इस टूर्नामेंट को अपने नाम कर लिया। ठीक है, और दोस्तों ये वर्ल्ड लेवल पर इनकी रैंकिंग कितनी है, तो वर्ल्ड लेवल पर इनकी रैंकिंग है 127 नंबर पर और भारतीय के, भारत के नंबर 1 टेनिस के खिलाड़ी हैं। ओके, अब हम देखें दोस्तों अगला प्रश्न 10 नंबर की लास्ट प्रश्न। हाल ही में फिल्म जगत के किस मशहूर कोरियोग्राफर का कार्डियक अरेस्ट के चलते मुंबई में निधन हो गया? तो निधन हो गया ऑप्शन नंबर यानी कि सरोज खान का, और इनकी प्रेजेंट टाइम पर एज है 71 ईयर्स। अब देखिए दोस्तों इन्होंने फिल्म उद्योग में जब अपना करियर शुरू किया था तो किस फिल्म से, तो दोस्तों नजराना फिल्म से, और उन्होंने बाल कलाकार के रूप में और उस, उन्होंने एक छोटी लड़की का किरदार निभाया था। उस लड़की का नाम था दोस्तों उस फिल्म, फिल्म में श्यामा। और दोस्तों इन्होंने अपने 40 साल के करियर में 2000 से अधिक गानों को कोरियोग्राफ करने का काम किया है। अब देखिए दोस्तों इनको इनके 3 फिल्मों के लिए अवार्ड यानी कि पुरस्कार भी मिल चुके हैं। कौन कौन सी फिल्म दोस्तों? उनकी फिल्म है हम दिल दे चुके सनम, गुरु, खलनायक और चालबाज। इन इन फिल्मों को दोस्तों इनको अवार्ड मिल चुका है फिल्म फेयर का। अब हम देखें दोस्तों जो हमने कल के वीडियो में प्रश्न पूछा था, क्या पूछा था कि विश्व की सबसे अधिक वेतन पाने वाली महिला एथलीट कौन है? दोस्तों ये एथलीट है ऑप्शन नंबर सी यानी कि नाओमी ओसाका, और ये जापान की दोस्तों एथलीट है, आपको याद होगा। और इन्होंने पीछे किसको छोड़ा है तो, तो जो सेरेना विलियमसन को भी छोड़ा है। और दोस्तों ये खिलाड़ी किस देश की हैं? तो दोस्तों ये खिलाड़ी हैं अमेरिका की सेरेना विलियम्स। अब देखिए इस प्रश्न का सही जवाब दिया है विजय कुमार, कुणाल कुमार सिंह, मयूरी भारद्वाज, प्रीति सिंह, तापस मित्रा, यश कुमार, शिवम कुमार और सोनू कुमार। इन सब दोस्तों ने इस प्रश्न का सही जवाब दिया है। अब हम देखेंगे जो हम आज के प्रश्न में पूछेंगे, क्या पूछेंगे, पुस्तक द ईकॉक बॉक के लेखक कौन है? और इस प्रश्न का जवाब दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में देना है और जितना भी आपको आता होगा सारा का सारा लिख दीजिएगा दोस्तों। अब देखिए काफी अच्छा दोस्तों रिस्पॉन्स दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा दोस्तों ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। अगर शेयर करेंगे दोस्तों तभी हमको वीडियो बनाने में मन लगा रहेगा और ज़्यादा व्यूज आएंगे तभी दोस्तों हम बना पाएंगे कुछ आगे समय तक। इसे दोस्तों को शेयर कीजिएगा और जो भी दोस्त इस चैनल पर नए हैं चैनल को दोस्तों अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों आप इसी तरह अपनी तैयारी करते रहिए और अपना अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, धन्यवाद।